हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले।
नमस्कार। आज हम आपको बताएंगे हत्ता जोड़ी का महत्व, क्या होती है हत्ता जोड़ी और किस प्रकार से हत्ता जोड़ी धन लाभ हमें पहुंचा देती है, धन लाभ पहुंचाने का कार्य करती है। आइए जानें हत्ता जोड़ी का महत्व। सबसे पहले आप ये देखें कि हत्ता जोड़ी होती कैसी है। ये देखिए, हत्ता जोड़ी इस प्रकार का इसका चित्र होता है, इस प्रकार की इसकी आकृति होती है। दो जुड़े हुए हाथ और मानो कि पंजे हों, उंगलियां हों, इस प्रकार का ये आकृति वाला जो जड़ी होती है इसको हम हत्ता जोड़ी कहते हैं। ये हत्ता जोड़ी कहाँ पाई जाती है और इसकी क्या-क्या विशेषताएं हैं? हत्ता जोड़ी ख़ास तौर से राजस्थान के कुछ विशेष इलाकों में, रेतीले इलाकों में विशेष प्रकार से ये पाई जाती है। ये एक छोटे, बहुत बड़ा पेड़ नहीं होता, ना बहुत बड़ा झाड़ होता है, उस छोटे से एक पेड़ कह लीजिए, छोटा सा पौधा या झाड़ कह लीजिए, उसका ये एक नीचे होता है, मूल में एक जड़ रूप में ये हत्ता जोड़ी पाई जाती है। लेकिन ध्यान रखें हमारे सभी दर्शक, हत्ता जोड़ी आपके पास नकली ना हो, ओरिजिनल हत्ता जोड़ी होनी चाहिए। जी हाँ, नकली हत्ता जोड़ी भी बनाई जाती है। कैसे? जैसे आपने देखा हो, जिस आटे से सेवइयाँ बनाई जाती हैं उस मैदे मैदे को बहुत टाइट तरीके से गूंथ करके और ये आकृति बना दी जाती है और धूप में उसको सुखा दिया जाता है। उसके बाद उसके ऊपर रंग रोगन करके पॉलिश कर दिया जाता है, पॉलिश कर दिया जाता है और हमें ये महसूस होता है कि ये हत्ता जोड़ी है। इस प्रकार की बहुत सारी डुप्लीकेट चीज़ें हम लोगों के पास होती हैं, वो हमें पूरा फ़ायदा नहीं पहुंचा देती, पहुंचा पाती हैं और फिर हमें ये महसूस होता है कि ये सब क्रियाकलाप बेकार होते हैं। लेकिन सबसे पहले आपको ये जानना आवश्यक है कि आपके पास जो हत्ता जोड़ी है वो असली है या नकली है, ये देखो आप पर डिपेंड करता है। अब हम बताते हैं कि हत्ता जोड़ी सिद्ध करने का क्या पर्व काल होता है, क्या समय होता है। या तो हत्ता जोड़ी को दीपावली की रात्रि में सिद्ध किया जाता है या हत्ता जोड़ी को होलिका दहन की रात्रि में सिद्ध किया जाता है। कि जब होलिका आती है, होलिका दहन, देखो एक होली फाग का होता है, रंग वाली होली होती है जिस दिन हम रंग खेलते हैं, और एक होली होती है जिस दिन हम होलिका दहन होता है। तो होलिका दहन वाले दिन, ठीक है, अब होली का वैसे बिल्कुल होली आने वाली है, बहुत कम समय बचा है, तो होलिका दहन वाले दिन हम इस जड़ी को गंगा जल के छींटे मार लें, शुद्ध कर लें, साफ करके इसको हम सामने एक लाल कपड़ा बिछा करके किसी तस्तरी में, प्लेट में हम हत्ता जोड़ी रख लें। रखने के बाद हम इस पर फिर पुनः फूल से जल का छींटा मारें। छींटा मारने के बाद हम इस पर सिंदूर चढ़ा दें, है ना, लाल रंग का जो सिंदूर होता है हम इसके ऊपर सिंदूर चढ़ा दें। और यदि हो सके तो थोड़ा सा सिंदूर देसी घी में मिला करके उसका हम लेपन कर दें और उसके बाद हम इस पर सिंदूर चढ़ा दें। पंच पूजन हम इसका कर दें, यानी कि जिसको हम पंचोपचार पूजन कहते हैं, अगर आपसे आता है तो वो पंचोपचार पूजन कर लें, षोडशोपचार पूजन कर लें। अगर ऐसा नहीं आता है तो केवल देसी भाषा में धूप दीप, है ना, फल फूल कुछ भी आप अर्पण करें, समझें ये लक्ष्मी का ही रूप है। ऐसा करने के बाद, यह होलिका दहन रात्रि की बात बता रहा हूँ, या दीपावली की रात्रि में करें तब भी ऐसा ही करें, बड़ी दीपावली को, छोटी दीपावली में नहीं किया जाएगा, बड़ी दीपावली में किया जाएगा और होलिका दहन की रात्रि में किया जाएगा ये उपाय। करने के बाद हम वहीं बैठ कर के उसी आसन पर माला ले लें, रुद्राक्ष की माला ले लें, हाँ दीप भी जला लें देसी घी का। <clears throat> रुद्राक्ष की माला लेकर के हम ग्यारह माला जप करेंगे। मंत्र सुन लीजिएगा, एम ह्रीम क्लीम चामुंडाई विच्चे। दोबारा सुने, एम ह्रीम क्लीम चामुंडाई विच्चे। इस मंत्र की ग्यारह माला हम जप लें। जपने के बाद क्षमा प्रार्थना करें कि हे भगवती, हे माँ लक्ष्मी, माँ सरस्वती, माँ भगवती काली, अगर हमसे कोई भूल चूक हो गई हो पूजा करते समय, मंत्र पढ़ते समय, हमें क्षमा करना। जिनको संस्कृत में आता है, आवाहनम न जानामि नैव जानामि पूजनम विसर्जनम न जानामि अक्षरस्य परमेश्वरी मंत्रहीनम क्रियाहीनम भक्तिहीनम सुरेश्वरी यत् पूजितम मया देवी परिपूर्णम तदस्तु में। नहीं आता देसी भाषा में, हमें हे भगवती कोई भूल चूक हो गई हो हमें क्षमा करें। इसके बाद अगर इसको और अच्छा बनाना चाहते हैं प्रयोग को, सिद्ध कुंजी का स्तोत्र के सात या पांच पाठ कर लें। सिद्ध कुंजी का स्तोत्र दुर्गा सप्तशती में मिल जाता है। ये हुई आपकी, इसको बहुत सिंपल तरीके से सिद्ध करने का मैंने तरीका बताया। और जब आप <clears throat> ग्यारह बार यानी कि ग्यारह मंत्र की माला करेंगे नवारण मंत्र की, तो ग्यारह ही बार थोड़ा थोड़ा हर माला के बाद सिंदूर चढ़ाएंगे। सिद्ध कुंजी का स्तोत्र पांच बार या सात बार पढ़ेंगे तो हर बार थोड़ा थोड़ा सिंदूर इस पर चढ़ाएंगे। उसके बाद नमस्कार करें और इसको वहीं रखा रहने दें रात भर के लिए।
सुबह किसी चांदी की डिब्बी में या किसी और प्लास्टिक या स्टील की डिब्बी में नीचे थोड़े से सूखे हुए फूल पहले से ही प्रबंध रखें। गुलाब के सूखे हुए फूल उसमें थोड़े थोड़े बिछा लें, थोड़ा उसमें रंगा हुआ लाल चावल नीचे डाल दें और उसके बाद इसको हत्ता जोड़ी को रख दें, एक छोटा सा चांदी का सिक्का रख दें। रात के समय भी हत्ता जोड़ी के पास रख सकते हैं जब आपने सिद्ध किया है। और अगले दिन इसको धूप दीप दे करके अपने गल्ला, लॉकर, तिजोरी में कहीं भी रख लें। प्रतिदिन यदि एम ह्रीम क्लीम चामुंडाई विच्चे की माला एक करते रहेंगे, आपके घर में धन की कमी नहीं आएगी, आपके घर में वैभव की कमी नहीं आएगी, आपके घर में हमेशा शांति बनी रहेगी। तो दर्शकों, आप इस प्रकार से करें। और हाँ, जब जब अगले साल फिर होली आए, दीपावली आए, तब तब आप इसी विधि से इसको हर साल चार्ज करते रहें, हर साल इसको सिद्ध करते रहें। लेकिन सबसे ज़रूरी अहम बात, हत्ता जोड़ी शुद्ध होनी चाहिए। फिर कह देता हूँ, नकली होगी कार्य सिद्ध नहीं करेगी, असली होगी तो ज़रूर कार्य सिद्ध करेगी। मैंने देखा है कि जो इसको भली भांति अच्छे से सिद्ध कर लेते हैं, मैंने तो सिंपल विधि बताई है, और भी काफ़ी बीजात्मक मंत्र होते हैं इस प्रकार की जड़ी को सिद्ध करने के, लेकिन अगर आप सिंपल तरीके से भी जैसे मैंने बताया ऐसे सिद्ध कर लेते हैं, आपके पास धन की कमी नहीं आएगी, अन्न की कमी नहीं आएगी, आपके भंडार भरे रहेंगे। हमारे कहने से आप ये प्रयोग होलिका दहन की रात्रि में ज़रूर कर लें, या समय न लगे तो दीपावली की रात्रि में इसको ज़रूर करें। आप इससे लाभ लें और हमारे जो वीडियोस होते हैं दर्शकों, ये आप शेयर भी किया करें ताकि ये ज्ञान दूसरों तक भी पहुँचे, है ना। बस ये आप अच्छे से ध्यान रखें। आप जब भी किसी साधना को करें, प्रयोग को करें, पूजा को करें, आपके पास आपकी श्रद्धा अच्छी होनी चाहिए। तो बस मैं आज के लिए इतना ही आपसे कहना चाहूँगा और भगवती से प्रार्थना करता हूँ कि आपके घर में किसी भी प्रकार की अन्न धन की कमी ना आए। नमस्कार।
एक टाइम भोजन करके भी हमारे परिवार को रखा है मैंने। फिर दो साल, डेढ़ साल से इनके मतलब टीवी के माध्यम से मैं इनके, के हमारे संसर्ग में आया और आने के बाद इनकी जो छोटे छोटे नुस्खे वो मैं अपनाता चला गया और आज मेरा परिवार इतना सुखी है कि मैं आपको कह नहीं सकता हूँ कि और आगे इनकी दया रहेगी हमारे ऊपर तो मैं इनको बार बार प्रणाम करता हूँ।
हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।